नमस्कार, मैं हूँ प्रवीण और आप देख रहे हैं न्यूज़क्लिक का डेली राउंडअप शो। आइए नजर डालते हैं आज की मुख्य सुर्खियों पर। Supreme Court और दिल्ली हाई कोर्ट ने टीके की कमी और टीका नीति को लेकर उठाए गंभीर सवाल। गौतम गंभीर दोषी करार, दवा की जमाखोरी का है आरोप। हमारी तीसरी खबर में हम बात करेंगे मेघालय की, जहाँ पर पाँच मजदूर गैरकानूनी कोला खदान में फंसे, जारी है रेस्क्यू ऑपरेशन। Supreme Court ने Vinod Dua पर लगा राजद्रोह का आरोप खारिज किया। और आखिर में हम बात करेंगे कोरोना अपडेट की। देश में 24 घंटों में 1.34 लाख नए मामले, दो हज़ार आठ सौ सत्तासी मरीजों की मौत। देश इस समय कोरोना महामारी जैसे अभूतपूर्व संकट से गुजर रहा है। पूरी दुनिया में इसके नियंत्रण के रूप में सार्वभौमिक टीकाकरण को ही देखा जा रहा है, लेकिन हमारे देश में सरकारों की गलत और अस्पष्ट टीका नीति ने कई सवाल खड़े कर दिए। इसको लेकर देश की न्यायालय सरकारों से गंभीर सवाल पूछ रही है, जिसका जवाब कोई भी सरकार पुख्ता तौर पर नहीं दे पा रही। कल यानी बुधवार को उच्चतम न्यायालय ने केंद्र सरकार को दो मामलों में जवाब तलब किया और फटकार भी लगाई। पहला सवाल उन्होंने सरकार से टीका खरीद के लिए पैंतीस हजार करोड़ रुपए के कोष में से खर्च राशि का ब्यौरा मांगा। इसके अलावा उच्चतम न्यायालय ने 18 से 44 साल के उम्र के लोगों के लिए डिजिटल पोर्टल को कोविन पर पूरी तरह आश्रित टीकाकरण नीति पर सवाल उठाए। इसी तरह दिल्ली उच्च न्यायालय ने भी दिल्ली सरकार को लोगों को निर्धारित समय सीमा में कोवैक्सीन की दोनों खुराक नहीं लगा पा-, पाने को लेकर फटकार लगाई। उच्चतम न्यायालय ने केंद्र से मौजूदा उदारीकृत टीकाकरण नीति के तहत 2021 से 22 के बजट में कोविड नाइन्टीन टीका खरीद को लेकर निर्धारित 35,000 करोड़ रुपए के कोष में से खर्च की गई राशि के बारे में विस्तृत जानकारी देने को कहा है। न्यायालय ने यह भी पूछा कि आखिर कोष का उपयोग 18 से 44 साल के लोगों के टीकाकरण पर क्यों नहीं किया जा सकता। शीर्ष अदालत ने केंद्र की उदारीकृत टीकाकरण नीति पर भी गंभीर सवाल उठाए। यह नीति राज्य या केंद्र शासित प्रदेशों की सरकारों और निजी अस्पतालों को देश में सेंट्रल ड्रग्स लेबोरेटरी द्वारा मंजूर मासिक खुराक में से 50% खुराक पूर्व निर्धारित कीमत पर खरीदने की अनुमति देती है। न्यायालय ने कहा कि यदि केंद्रों की एकाधिकारवादी खरीदार की स्थिति विनिर्माताओं से बहुत कम दर पर टीके प्राप्त करने का एकमात्र कारण है, तो ऐसे में अदालत के लिए संविधान के अनुच्छेद 14 के तहत मौजूदा उदारीकृत टीकाकरण नीति की युक्ति संगत जांच करना महत्वपूर्ण है, क्योंकि यह विशेष रूप से वित्तीय संकट से जूझ रहे राज्यों, संघ राज्यों क्षेत्रों पर गंभीर बोझ डाल सकती है।
कोरोना काल में दवाओं की जमाखोरी और उनके वितरण मामले में दिल्ली हाईकोर्ट ने आज ड्रग कंट्रोलर के एक्शन पर कई सवाल खड़े किए। वहीं ड्रग कंट्रोलर ने आज दिल्ली हाईकोर्ट ने बताया कि गौतम गंभीर फाउंडेशन को अनाधिकृत रूप से कोरोना मरीजों को प्रतिबंधित फैबीफ्लू दवा देने और जमाखोरी का दोषी पाया गया है। ड्रग कंट्रोलर की तरफ से वकील ने हाईकोर्ट में कहा कि पूर्वी दिल्ली के सांसद गौतम गंभीर फाउंडेशन ने ड्रग्स एंड कॉस्मेटिक्स एक्ट का उल्लंघन किया है, क्योंकि उन्हें कोरोना काल में अनाधिकृत तरह से दवाओं की जमाखोरी के लिए पकड़ा गया है। इस बाबत हाई कोर्ट ड्रग कंट्रोलर को कहा कि आपने कुछ ड्रग डीलर्स और लाइसेंसी होल्डर्स को दवाओं की जमाखोरी को लेकर नोटिस जारी किया है, लेकिन अब तक गंभीर फाउंडेशन के खिलाफ कोई एक्शन क्यों नहीं लिया गया। हाईकोर्ट के इस सवाल पर ड्रग कंट्रोलर ने गौतम गंभीर फाउंडेशन के खिलाफ हाई कार्रवाई का आश्वासन दिया है। मेघालय के पूर्वी जैतिया पर्वतीय जिले में डायनामाइट विस्फोट के बाद कोयले की एक खदान में पानी भर गया और उसमें असम के चार और त्रिपुरा के एक मजदूर सहित कुल पांच लोग फंसे हुए हैं। असम के सिलचर के पुलिस अधीक्षक ने रविवार को इस खदान का दुर्घटना में असम के छह खनिकों के संभावित रूप से फंसे होने की सूचना भेजी थी। मेघालय पुलिस ने ट्वीट किया, यह खदान उम्प्लिंग डकैती रोधक शिविर के संतुगा अंदरूनी क्षेत्र में है और तलाशी अभियान जारी है। उन्होंने कहा कि उच्चाधिकारियों को मामले से वाकिफ करा दिया गया है और बचाव अभियान शुरू किया गया है। धनोआ ने बताया कि पुलिस महानिरीक्षक की निगरानी में अभियान चल रहा है। छह व्यक्तियों ने यह जानकारी दी कि रविवार को शाम पाँच बजे क्या घटना घटी। उन्होंने बताया कि एक चश्मदीद ने बताया कि डायनामाइट में अच-, अचानक विस्फोट से खान में पानी भर गया और पांच व्यक्ति फंस गए। धनोआ ने बताया कि इस घटना के सिलसिले में एक व्यक्ति को हिरासत में लिया गया, लेकिन वह कोरोना वायरस से संक्रमित पाया गया, जिसे पृथक केंद्र में रखा गया है। Supreme Court ने पत्रकार Vinod Dua के खिलाफ लगा राजद्रोह का मामला रद्द कर दिया है। दुआ के खिलाफ यह केस हिमाचल प्रदेश पुलिस ने पिछले साल दर्ज किया था। ये मामला Vinod Dua की एक वीडियो से संबंधित था जो उन्होंने यूट्यूब पर अपलोड की थी और जिसमें उन्होंने केंद्र सरकार के कोविड लॉकडाउन की आलोचना की थी। फैसला जस्टिस यू यू ललित और विनीत सरन की बेंच ने सुनाया। बेंच ने कहा, हम एफआईआर और केस प्रोसीडिंग को रद्द कर रहे हैं। हर पत्रकार केदारनाथ सिंह फैसले के तहत सुरक्षा का हकदार होता है। जून 2020 में Supreme Court ने इस मामले में दुआ को गिरफ्तारी से अंतरिम राहत दी थी। हालांकि तब बेंच ने एफआईआर पर स्टे लगाने से इनकार कर दिया था। ये एफआईआर हिमाचल प्रदेश के एक बीजेपी नेता ने कराई थी। एफआईआर में आरोप लगाया था कि Vinod Dua शो के दौरान पत्रकार ने जो टिप्पणी की थी वो सांप्रदायिक नफरत फैलाने और शांति भंग कर सकती थी। दुआ का ये शो 30 मार्च 2020 को स्ट्रीम हुआ था।
गौरतलब है कि टेलीविजन मीडिया में कई साल तक काम कर चुके Vinod Dua यौन शोषण के आरोपित हैं। जब वह डिजिटल मीडिया संस्थान संस्थान द वायर में कार्यरत थे, तब उन पर 2018 में मीटू आंदोलन के दौरान यौन शोषण का आरोप एक महिला ने लगाया था। उसके बाद Vinod Dua को वायर से, वायर ने काम से निकाल दिया था, जिसके बाद से वह यूट्यूब चैनल पर वीडियो बना रहे हैं। ऐसी ही एक वीडियो के बयान को लेकर उन पर यह एफआईआर दर्ज हुई थी। और आखिर में हम बात करेंगे केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज गुरुवार यानी 3 जनवरी को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में पिछले 24 घंटों में कोरोना के एक लाख चौंतीस हजार एक सौ चौवन नए मामले दर्ज किए गए हैं। इसके अलावा कोरोना से आज दो हजार आठ सौ सतासी मरीजों की मौत हुई है। देश में कोरोना के मामलों की संख्या बढ़कर दो करोड़ चौरासी लाख इकतालीस हजार नौ सौ छियासी हो गई है, जिनमें से अब तक तीन लाख सैंतीस हजार नौ सौ नवासी लोगों की मौत हो चुकी है। देश में कोरोना से पीड़ित बयानबे दशमलव सात आठ फीसदी यानी दो करोड़ तिरसठ लाख नब्बे हजार पाँच सौ चौरासी मरीजों को ठीक किया जा चुका है और देश में एक्टिव मामलों की संख्या घटकर छह दशमलव शून्य दो फीसदी यानी सत्रह लाख तेरह हजार चार सौ तेरह हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार देश में कोरोना वैक्सीन की बाईस करोड़ दस लाख तिरालीस हजार छह सौ तिरानवे डोज दी जा चुकी है, जिनमें से चौबीस लाख छब्बीस हजार दो सौ पैंसठ वैक्सीन की डोज पिछले 24 घंटों में दी गई है। आज के डेली राउंडअप में बस इतना ही। न्यूज़क्लिक के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही देश और दुनिया के अन्य खबरों के लिए हमारी हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पे हमें फॉलो करें। न्यूज़क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।